Hello everyone, welcome to V I P Eduserv. आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल vip Eduserv पे, जहां मिलते हैं आपको एग्जाम रेलेवेंट कंटेंट। तो आप सभी के एग्जाम नज़दीक आते जा रहे हैं, तो आज मैंने लिए हैं आपके RRB PO और आरआरबी क्लर्क के अभी आने जितने भी बैंकिंग एग्जाम्स हैं, I P S clerk, I P S P O, इन सभी के लिए टॉप अर्थमेटिक के क्वेश्चंस, ऐसे वर्ड प्रॉब्लम क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे R R B P O, R R B clerk, इन सभी एग्जाम्स में। तो आप कह सकते हैं ये बिल्कुल कैसे क्वेश्चंस हैं, एग्जैक्ट एग्जाम लेवल क्वेश्चंस हैं। ठीक है, तो आज हम लोग यहाँ पे अर्थमेटिक के टॉप क्वेश्चंस यहाँ पे सॉल्व करेंगे। आपको करना है कि बस चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन प्रेस करना है और वीडियो को लाइक करते हुए बढ़ते हैं सीधा आगे क्वेश्चंस की तरफ। ये है आपके सामने क्वेश्चन नंबर वन। करना है क्या आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है। यहाँ ऑप्शंस दिए गए हैं, ऑप्शंस में से आपको आंसर चूज करना है और फिर चैट बॉक्स में अपने आंसर को बताना है। ठीक है, बिल्कुल स्पीड में रहेंगे और क्वेश्चन को तेजी से सॉल्व करेंगे। Try to solve this question. इस क्वेश्चन को सॉल्व करें, आंसर बताएं। पहला क्वेश्चन क्या है? Train A crosses a pole in twenty five second and another train train B crosses a pole in one minute fifteen second. Length of train A is half of the length of train B. ठीक है, what is the respective ratio between the speed of train A and speed of train B. Train A और ट्रेन बी के स्पीड का रेशियो निकालना है और यहाँ पे दिया गया है ट्रेन ए और ट्रेन बी को किसी पोल को क्रॉस करने में कितना समय लगता है और इन दोनों के लेंथ का भी आपस में रिलेशन दिया गया है। ठीक है, तो अगर यहाँ से देखें length of train A and length of train B के रेशियो को निकालें, हमें क्या मिल जाएगा, ये आ जाएगा वन is to to. दिया गया ना, हाफ है। ट्रेन ए का लेंथ जो है बी का हाफ है, बी का अगर टू है, ए क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। हम कह सकते हैं ये अगर एक्स है या फिर ये अगर एल है, ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा टू एल। ठीक है, और यहाँ पे हमसे पूछा गया स्पीड का रेशियो। स्पीड क्या होता है, जब किसी पोल को कोई ट्रेन क्रॉस करती है तो पोल क्या, क्या पोल कैसे समझते हैं हम लोग, pole is as a point object. तो पोल का लेंथ कुछ होता नहीं है, तो लेंथ किसका होगा, लेंथ होगा यहाँ पे ट्रेन का। तो अगर यहाँ पे निकाले स्पीड ऑफ ट्रेन ए, हमें क्या मिलेगा, length of train A divide by time. Length of train A कितना है, एल है, और टाइम कितना लग रहा है इसे, ट्वेंटी फाइव सेकेंड। ठीक है, ध्यान रखेंगे यहाँ पे क्वेश्चन जो है आ, सब कुछ हम लोग एक रेशियो में लेके चलेंगे, मतलब एक यूनिट में लेके चलेंगे। अगर मीटर पर सेकंड ले रहे हैं हर जगह मीटर पर सेकंड लेंगे, अगर किलोमीटर पर आवर ले रहे हैं तो हर जगह किलोमीटर पर आवर लेंगे, क्योंकि यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है क्या, सेकंड मिल रहा है। हम लोग यहाँ पे सारा कैलकुलेट सेकंड में ही करेंगे। ठीक है, तो ये स्पीड ऑफ ट्रेन ए हो गया, length of train A divide by time. ठीक है, सिमिलरली यहाँ निकालेंगे हम लोग स्पीड ऑफ ट्रेन बी, ये क्या आ जाएगा, लेंथ ऑफ ट्रेन बी यानी कि two L divide by time कितना, one minute fifteen second, it mean what, sixty minute, sixty second plus fifty second, seventy five second, seventy five second. क्या पूछा हमसे, इन दोनों के स्पीड का रेशियो ले लेंगे, रेशियो आराम से क्या क्या आ जाएगा, एल से एल कैंसिल हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव और सेवेंटी फाइव आपस में कैंसिल हो जाएगा, ये कितना आ जाएगा, और टू यहाँ पे रह जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा one is to three, two is to three, three is to two, ये कितना आ जाएगा थ्री is to to. हो गया सॉल्व। ट्वेंटी फाइव से थ्री टाइम्स कैंसिल हो गया और ये टू चला गया ऊपर, टू नीचे आ गया तो ये चला गया ऊपर, थ्री is to to इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आप सभी के आंसर यही आ रहे हैं थ्री is to to, अगर आ रहे हैं तो बिल्कुल सही है। आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, you are eligible to like this video. Video को लाइक करें और चैनल को अधिक से अधिक शेयर किया करें, वीडियो को शेयर किया करें, उन सभी स्टूडेंट से पहुंचाएं जो भी R R B P O clerk exam देने जा रहे हैं और वो एग्जाम को सच में क्रैक करना चाहते हैं। ठीक है, तो ये था फर्स्ट क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। क्या है, two person A and B start a business with investment of six thousand and nine thousand. ये इन्वेस्टमेंट का क्वेश्चन है, पार्टनरशिप का क्वेश्चन है। आपको हर एक प्रीलिम्स एग्जाम में आपको पार्टनरशिप से क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। कभी कभार कुछ लेंदी क्वेश्चंस होते हैं, कभी शॉर्ट क्वेश्चंस होते हैं, लेकिन क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाएंगे। क्वेश्चंस कैसे होंगे आपको इस टाइप के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। क्या दिया गया यहाँ पे, दो पर्सन की बात की जा रही है, एक है ए और दूसरा है बी। इन्वेस्ट कर रहा है किस में, ए कर रहा है छः हज़ार रुपये और बी कर रहा है nine thousand rupees respectively. They invest for the duration of duration in the ratio of five is to three, और इनके ड्यूरेशन का रेशियो दे रखा है फाइव is to three. अब ड्यूरेशन नहीं दिया है, अल्टीमेटली करते क्या हम लोग, अल्टीमेटली हम लोग जो भी इन्वेस्टमेंट दिया गया हो, टाइम पीरियड दिया गया होता है, उसका हम लोग रेशियो ही फाइंड आउट करते हैं। रेशियो दे रखा और अच्छी बात है। If the total profit of rupees this what then what is the share of A. यहाँ से रेशियो निकालेंगे, ये तीन जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, थ्री से होगा ये टू टाइम्स, थ्री से होगा ये थ्री टाइम्स, रेशियो कितना आ जाएगा टेन is to nine का रेशियो मेरे पास आ गया। ठीक है, और यहाँ पे दे रखा है टोटल प्रॉफिट जो है वो कितना रुपया है, चार हजार तीन सौ सत्तर रुपये हैं। यानी कि इन दोनों को अगर सम कर दे क्या मिल जाएगा नाइनटीन। नाइनटीन यूनिट की वैल्यू कितनी है फोर थ्री सेवन जीरो। हमसे पूछा गया ए का शेयर कितना होगा, ए कितना, ए टेन यूनिट कितना हो जाएगा फोर थ्री, यहाँ से वन की वैल्यू निकालते हैं अब तेजी से, कितना है नाइनटीन से कैंसिल कर nineteen to thirty A three seven zero, इसे कर दे, अगर ए का निकालना है हमें तो टेन यूनिट से मल्टीप्लाई, ये कितना आ जाएगा टू थ्री जीरो जीरो। ये हो गया ए का शेयर। किसका शेयर है ये, ए का शेयर। हमसे ये क्वेश्चन पूछा गया था two three double zero. Similarly आप बी के भी शेयर निकाल सकते हैं, दोनों का डिफरेंस निकाल सकते हैं, दोनों का सम निकाल सकते हैं, कुछ भी आप यहाँ से निकाल सकते हैं। सम तो ऑलरेडी क्वेश्चन दे ही रखा है। क्लियर है, समझ में आया?
एग्जाम में भी आपको ऐसे ही अप्रोच लेना है। हाँ, एग्जाम में आप इसको ओरली करते हैं आराम से। आप देख पा रहे हैं ये तीन जीरो तीन जीरो यहाँ से कैंसिल हो जाएंगे, थ्री से टू टाइम्स, थ्री से थ्री टाइम्स, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे ये आ जाएगा टेन और ये आ जाएगा नाइन, ऐड करेंगे नाइन्टी को कैंसिल करेंगे टू टू थर्टी आ जाएगा, जीरो से टेन से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा ट्वेंटी थ्री हंड्रेड। इसको आप ओरली कर सकते हैं, आराम से करते हैं, आराम से पंद्रह सेकंड का समय लगेगा, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। क्लियर है? आगे बढ़े। किसी भी क्वेश्चन में किसी को कोई, कोई डाउट हो, कुछ समझ में नहीं आए, ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व हो गया या सॉल्व हो गया फिर भी कोई डाउट है, तो आप अपने डाउट्स जो हैं जो भी हैं आपके वो कमेंट बॉक्स में लिखे क्वेश्चन नंबर के साथ, ठीक है। I will definitely reply and clear your doubts. Question three, a bag sorry bag नहीं, a shopkeeper buys thirty bags for rupees four eight double zero. Out of this six bags are bigger size than the rest bag. Okay, यहाँ पे थर्टी बैग, इसमें छः बैग जो है वो बड़ा बैग है और बाकी जो है छोटा बैग है, ठीक है। इतना समझ में आ गया। At what price should he sell one bigger bag so as he earn profit of thirty percent on the whole if he sells the rest bags at three by fourth of the bigger bag price. देखिए यहाँ पे थर्टी बैग है, थर्टी में से कुछ बैग हैं बड़े वाले बिग और कुछ बैग है छोटे वाले यानी कि स्मॉल, ठीक है। इसमें से कह रहा है कि कितने बैग है, छः बैग बिग है, ट्वेंटी फोर हो जाएंगे स्मॉल, सिंपल सी बात है। अब ये कह रहा है इसमें से जो इस बैग को ये सेल करेगा तो ये पूछ रहा है कितने प्राइस पे सेल करेगा, कब, जब इस टोटल थर्टी बैग को सेल करने पे से थर्टी परसेंट का प्रॉफिट चाहिए। थर्टी बैग को पूरा पूरा सेल करेगा तो कितना प्रॉफिट चाहिए उसे, थर्टी परसेंट का चाहिए, जिसमें से कह रखा है कि ट्वेंटी फोर बैग जो है इन्हें सेल किया जाता है three by fourth of the price जिसपे इस बैग को बेचा जा रहा है। मान लीजिए इस बैग को बेचा जा रहा है एक्स रुपीज पे, तो उसको कितना बेचा जाएगा, थ्री बाई फोर एक्स पे, ठीक है। यही क्वेश्चन में कह रहा, इसमें कोई दिक्कत है नहीं है। तो अब इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे हम लोग, सॉल्व करने के कई तरीके हैं। आप सिंपल क्या देखें कि अगर थर्टी बैग है, थर्टी बैग कॉस्टिंग कितना आएगा, कुछ भी आ सकता है। प्रॉफिट हमें चाहिए ना, प्रॉफिट कैसे मिलेगा, फोर्टी एट हंड्रेड इसका सी पी है, इसको थर्टी परसेंट चाहिए प्रॉफिट यानी कि one thirty, thirteen by ten, ठीक है। ये कितना आ जाएगा, थर्टीन से एट टाइम करेंगे one hundred four, thirteen four जा fifty two, three sixty two, six two four zero. ये कितना आ गया, सिक्स टू फोर जीरो आ गया। इतने में हमें ये क्या है, ये टोटल थर्टी बैग को सेल करना है, इतने रुपए में हमें सेल करना है। अब जैसे जैसे भी मैनेज करना है वो हमें करना है, ठीक है। इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर यहाँ देखें हम लोग जो सिक्स बैग है, अगर इसे कर दें हम लोग फोर एक्स, तो we can simply से इस ट्वेंटी फोर बैग को बेचा गया होगा थ्री एक्स पे, यानी कि हम लोग कह सकते हैं six into four x plus twenty four into three x equal to six two four zero. तो यहाँ सब क्या देख पा रहे, ट्वेंटी फोर, यहाँ भी ट्वेंटी फोर, यहाँ भी ट्वेंटी फोर को सीधा कैंसिल करते हैं। ट्वेंटी फोर से अगर कैंसिल करें हम, हमें क्या मिल जाएगा, twenty four twenty four twenty four two जा forty eight fifty eight fourteen one forty four twenty four six जा होता है टू सिक्सटी, ये आ जाएगा टू सिक्सटी, यानी कि थ्री एक्स और one x four x, four x का वैल्यू हमें कितना मिल गया, टू सिक्सटी मिल गया। ठीक है, यहाँ से निकालते हैं एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा, सिक्सटी फाइव आ जाएगा। ठीक है, हमसे क्या पूछा गया है, हमसे पूछा गया at what price should the seller sell one bigger bag. One bigger bag का प्राइस कितना है, वन बिगर बैग का प्राइस है फोर एक्स। क्या है, फोर एक्स। क्या वैल्यू आ चुका है, टू सिक्सटी। आंसर क्या हो जाएगा, two sixty, option number B. ठीक है, वैसे वन बैग के निकालेंगे, एक्स के वैल्यू को निकालेंगे, क्या मिलेगा आपको, ये सिक्सटी फाइव आ जाएगा। और यहाँ से आप चाहें तो फिर स्मॉल बैग की वैल्यू को भी आप कैलकुलेट यहाँ से कर सकते हैं, इसके प्राइस को भी यहाँ से आप निकाल सकते हैं, वन नाइन्टी फाइव आ जाएगा आपका इसका। ठीक है, आप इस तरीके से अप्रोच लें, क्वेश्चन को सॉल्व कर तेज़ी से करें। क्वेश्चन को पढ़ के समझना भी सबसे बड़ी बात होती है। अगर कोई समझ समझ नहीं पाएंगे आप तो फिर सॉल्व भी नहीं कर पाएंगे। इसलिए क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ें और समझें और फिर क्वेश्चन को सॉल्व करें। All clear? आगे बढ़े, फिर सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के बाद क्वेश्चन नंबर फोर। क्या in an election between two candidates A and B, दो कैंडिडेट्स हैं, दोनों के बीच इलेक्शन होता है, eighty percent of voters cast their votes. Okay, ये वोटर्स का क्वेश्चन है, इलेक्शन वोटर्स का क्वेश्चन है। कई बार ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं और कई लोगों को इसमें कन्फ्यूजन होता है, वो समझ नहीं पाते हैं कि मतलब कौन से वोटर्स हुए हैं, किसने कास्ट किया, कितना इनवैलिड हुआ, कैसे वैलिड हुआ, काउंटिंग कैसे होगा, रिजल्ट कैसे निकलेगा। तो सीधी सी बात है, हमारे पास एक वोटर लिस्ट होता है, हमारे पास नहीं, गवर्नमेंट रिलीज करती है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया वो रिलीज़ करती है हर जितने भी इलेक्शन कंस्टिट्यूंसी होती है उनके लिए इलेक्शन से पहले या फिर जब भी वो जारी करती है क्या, वोटर्स लिस्ट। क्या जारी करती है, वोटर्स लिस्ट। इसमें जिन लोगों के नाम होते हैं वो कहलाते हैं वोटर्स। इस लिस्ट में जिन लोगों के नाम होते हैं वो कहलाते हैं वोटर्स कहलाते हैं। ठीक है, अब इन सभी के पास राइट है कि वो जाकर के इलेक्शन में वोट डाल सकते हैं। ठीक है, तो इस लिस्ट में जितने भी लोग होंगे वो क्या है, वो वोटर्स हैं। ये करेंगे, ये इलेक्शन में जाएंगे, इलेक्शन कास्ट करेंगे, इनके मर्जी ऊपर होता है। हालांकि वोट देना चाहिए सभी लोगों को, तो ये भी डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप वोट देने जाते जाते हैं। यहाँ पे लिखा गया eighty percent of voters cast, इसका मतलब क्या हुआ, इस वोटर लिस्ट में जितने लोग थे इसके अस्सी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट नहीं गए, वो उस घर में सोए रह गए, वो वोट डालने नहीं गए, यानी कि अस्सी परसेंट लोग क्या किए, वो देने गए। मान लेते हैं इस वोटर लिस्ट में कितने लोग हैं, हंड्रेड एक्स लोग हैं। इस हंड्रेड एक्स के एट्टी एक्स हैं, वो क्या किए, वो वोट कास्ट किए। लेकिन होता है ना, कुछ लोग कास्ट करने के बाद गलती कर देते हैं, कुछ उनका आइडेंटिटी मैच नहीं किया या किसी भी कारण से उनका वोट क्या हुआ, इनवैलिड हो गया, फिर दो बार कर दिया, या फिर कुछ भी ऐसा हो गया। तो कुछ क्या हो गया, यहाँ पे लिखा हुआ out of which twenty five percent of voters were declared invalid. इसमें से पच्चीस परसेंट वोट जो थे वो कैसे हो गए, इनवैलिड हो गए। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ, ट्वेंटी फाइव परसेंट मतलब क्या, वन बाई फोर, यानी कि ट्वेंटी वोटर्स जो हैं, ट्वेंटी एक्स, ये कैसे हैं, ये हैं इनवैलिड, ये हैं इनवैलिड ट्वेंटी एक्स। अब बचे कितने, सिक्सटी एक्स। ये कैसे हैं, ये हैं वैलिड, मतलब जिनका वोट काउंट होगा क्या करने के लिए, डिसाइड करने के लिए कौन विनर है कौन लूजर है। ये ट्वेंटी एक्स कैसे हो गए इनवैलिड, काउंट ही नहीं करना। अब बच गए सिक्सटी एक्स, इसी सिक्सटी एक्स के वोट पे डिसाइड होगा किसे कितना मिला और कौन जीता कौन हारा। ठीक है, अब इसमें कह रहा है कि दो कैंडिडेट्स हैं, एक ए और एक बी। ठीक है, अब आप कहेंगे कि एटी एक्स लोगों ने वोट किया, ये ट्वेंटी एक्स जो इनवैलिड वोटर्स हैं इन्होंने वोट किया होगा ए को बी को, बिल्कुल किया होगा, लेकिन इन्होंने जो ए और बी को वोट किया इससे हमें कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि काउंटिंग नहीं होना ना इसका, तो कैसे वोट है, ये इनवैलिड वोट है। तो बचे कौन, हमारे वैलिड वोट, इसी पे काउंटिंग करेंगे, इसी डिसाइड करेंगे। कह रहा है कि A got fifty six percent of valid vote, ये वैलिड वोट सिक्सटी एक्स है, इसका फिफ्टी सिक्स परसेंट किसे मिल गया, ए को मिल गया। ठीक है, अब बचा कितना परसेंट, फोर्टी फोर परसेंट, वो किसे मिलेगा, वो मिलेगा बी को। तो सिक्सटी एक्स का मिल गया बी को फोर्टी फोर परसेंट। ठीक है, क्लियर है। अब ये कह रहा है कि A got fifty percent vote valid vote and won by three sixty votes. A जो है ये जीत गया, ये कितने जीत गया, तीन सौ साठ वोट से जीत गया। इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पे जो डिफरेंस होगा दोनों के वोट के बीच का डिफरेंस वही थ्री सिक्सटी होगा। यहाँ पे जो परसेंटेज में डिफरेंस आ रहा है वही डिफरेंस क्या होगा, थ्री सिक्सटी के बराबर होगा। इन दोनों को अगर यहाँ से माइनस कर दें हम लोग, हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा थ्री सिक्सटी के बराबर, इक्वल टू थ्री सिक्सटी। ठीक है, यहाँ देखिए सिक्सटी से सिक्सटी दोनों में कॉमन है तो पहले ही कैंसिल कर लेते हैं, सिक्स से ये सिक्स टाइम्स हो जाएगा कैंसिल आराम से, है ना। अब बचा क्या, इन दोनों कर लेंगे माइनस, तो यहाँ पे कितना आ गया, fifty four, forty four, fifty six, twelve percent. Twelve percent का जो वैल्यू है, यानी कि ट्वेल्व परसेंट एक्स जो भी है, इसका जो वैल्यू है ये कितना है, ये है सिक्स। तो आप कह सकते हैं यहाँ पे एक्स परसेंट का वैल्यू जो भी है, एक्स का वैल्यू जो भी आ रहा है कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा वन बाई टू और हंड्रेड परसेंट का जो भी वैल्यू है वो कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा यहाँ से फिफ्टी, ठीक है। आपसे पूछा गया है कितना टोटल नंबर ऑफ वोटर्स, कितने वोटर थे, वोटर कितने हंड्रेड एक्स थे, ये तो पूछा गया हमसे। हंड्रेड एक्स को यहाँ से निकाल लिए हम लोग, हंड्रेड से कर देंगे इसे मल्टीप्लाई, ये कितना आ जाएगा फाइव थाउजेंड, ये कितना आ जाएगा फाइव थाउजेंड, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, सही आंसर हो जाएगा इसका पाँच हज़ार। अब आप बोलेंगे यहाँ से परसेंटेज था, यहाँ दो जीरो कहाँ से आ गया, परसेंटेज हटाएंगे दो जीरो आएगा, ये दो जीरो पहले से यहाँ पे है, सब मिलकर दो जीरो कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या यहाँ पे दो जीरो बच जाएगा, जो कि क्या बना देगा, इसे बना देगा पाँच हज़ार। तो फाइव थाउजेंड वोटर्स यहाँ पे हो जाएंगे। I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा, वोटर और इलेक्शन वाले क्वेश्चन, कितने वोटर्स होते हैं, कौन वैलिड वोटर्स होते हैं, कौन इनवैलिड वोटर्स होते हैं, और कितने वोट कास्ट किए गए, कितने कास्ट नहीं किए गए, ये I think आपको अब क्लियर हो गया होगा। ओके, तो मूव करते हैं क्वेश्चन फोर के बाद क्वेश्चन फाइव पे। ये क्वेश्चन नंबर फाइव, यहाँ क्या दिया गया, boat takes twice the time to row up stream as to row down stream a certain distance, ठीक है। टाइम uh, का रेशियो यहाँ पे दिया गया है अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम का। अप स्ट्रीम क्या होता है, अप स्ट्रीम होता है बोट माइनस वाटर, और डाउन स्ट्रीम क्या होता है, बोट प्लस वाटर, यानी कि स्ट्रीम का स्पीड। इन दोनों का टाइम का रेशियो दिया हुआ, कह रहा है कि मतलब कंपेयर किया हुआ है कि boat takes twice twice the time to row up stream, up stream ज़्यादा समय लगेगा, ऑब्वियस सी बात है, और टू टी यहाँ पे लग रहा है टी, ट्वाइस टाइम हो गया, ठीक है, इस सर्टेन डिस्टेंस, ठीक है। Water respective ratio of speed of boat in still water and speed of stream, आपसे बोट का और स्ट्रीम यानी कि वाटर के स्पीड का रेशियो पूछा गया है, ठीक। स्पीड का रेशियो है, ये टाइम का रेशियो है, ये टाइम है, ठीक है। तो टाइम का रेशियो क्या होता है, ठीक, इसका क्रॉस कर देंगे हम लोग, ये क्या मिल जाएगा हमें, स्पीड का रेशियो मिल जाएगा। तो ये टू टी है, ये कितना हो जाएगा टी, और ये हो जाएगा टू टी। ध्यान रखना है ये टाइम था और ये स्पीड है। ऐसा कैसे होता है, ऐसा सिंपल आप अगर देखेंगे यहाँ पे डिस्टेंस इक्वल टू क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम होता है। यहाँ से अगर निकालेंगे टाइम इक्वल टू क्या होगा, डिस्टेंस बाई स्पीड होगा। मतलब टाइम और स्पीड जो है ये कैसा होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। टाइम इंक्रीज करेगा तो स्पीड डिक्रीज करेगा, स्पीड इंक्रीज करेगा तो टाइम डिक्रीज करेगा, इस तरीके से यहाँ पे चलता है, ठीक है। तो हम सिंपल कह सकते हैं यहाँ पे अगर b plus W का वैल्यू t है यानी कि वन है, और b plus W कितना है टू टी है, इन दोनों को ऐड करके डिवाइड कर देंगे, हमें b मिल जाएगा। b कितना मिल जाएगा, थ्री और वन फोर, फोर का हाफ यानी कि two one two plus one three, three का हाफ यानी कि वन पॉइंट फाइव। वाटर कितने में, दोनों को माइनस कर देंगे, two minus one one, one का हाफ जीरो पॉइंट फाइव। पूछा क्या इन दोनों का रेशियो, स्टिल वाटर और स्ट्रीम का रेशियो लेना, यहाँ से कितना आ जाएगा थ्री is to one. ये हो जाएगा इसका सही आंसर, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। क्लियर है।
Any doubt? तो इससे भी आप ओरली तरीके से करते हैं, कैसे करेंगे, आपने जैसे ही पढ़ा यहाँ पे टाइम दिया गया है, टाइम को बस उल्टा कर लें, ये आपको स्पीड मिल जाएगा। और स्पीड में क्या है, boat plus boat minus water and boat plus water है, तो दोनों को ऐड करके हाफ करें, ये मिल गया बोट का स्पीड। दोनों को माइनस करके हाफ करें, वाटर का स्पीड कितना आया one point five, zero point five, कितना हो जाएगा three to one, complete. Clear. Next question number six, ये क्या है, the perimeter of square is twice the perimeter of rectangle. ये कह रहा है पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर यानी कितना होता है फोर ए, ये जो है twice of perimeter of rectangle यानी कि two into L plus B. देखिए ये आपको लिखना नहीं है, आप इसे भी तेजी से कर पाएंगे। देखिए कैसे कर पाते हैं, मैं बता रहा हूँ लिख करके। If the perimeter of the square is fifty six, perimeter क्या है फिफ्टी, यानी ये जो वैल्यू है किसके बराबर है, ये है फिफ्टी सिक्स के बराबर। यहाँ से आप ए निकाल सकते हैं, ठीक है, कितना आ जाएगा फोर्टीन आ जाएगा, ए कितना आ जाएगा फोर्टीन आ जाएगा। And length of rectangle is nine, length कितना है, लेंथ है नाइन, ये नाइन, ये प्लस बी, ठीक है। What is difference between the breadth of the rectangle and side of square, यहाँ से बी निकालना है, कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सिंपल फोर्टीन और बी कितना आ जाएगा फाइव। यहाँ से हमें ब्रेथ मिल गया, ब्रेथ कितना आ गया फाइव आ गया। पूछा है साइड ऑफ स्क्वायर यानी कि फोर्टीन, ब्रेथ ऑफ रेक्टेंगल यानी कि फाइव, दोनों को करना माइनस, क्या मिलेगा नाइन। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर, ठीक है। इजी क्वेश्चन, ऐसे ही क्वेश्चन देखने को मिलेंगे आपको एग्जाम्स में, आईपीएस क्लर्क में, आरआरबी क्लर्क में, rrb po में, और आप भी इसको इसी तरीके से काफ़ी कम समय में सॉल्व कर पाएंगे। क्लियर है? क्लियर है तो वीडियो को लाइक करें अगर नहीं किए हैं तो, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी एक बार कर लें। Next question number seven, P and Q start business with capital of eight thousand twelve thousand. फिर से पार्टनरशिप का क्वेश्चन है, यहाँ पे एक पी है, ये एक क्यू है, ये कर रहा है आठ हज़ार रुपये इन्वेस्ट और क्यू कर रहा है बारह हज़ार रुपये invest. After eight months, eight months के बाद क्या हुआ, आर भी बिजनेस में आ गया, कितने रुपए के साथ, दस हज़ार रुपये के साथ। At the end of the year यानी कि एक साल की बात कर रहा, आठ महीने के बाद आया, यानी कि ये करेगा चार महीने के इन्वेस्ट। ए बी के पी और क्यू के बारे में कुछ दिया नहीं गया, इसका मतलब ये दोनों करेगा बारह महीने बारह महीने के लिए invest. All clear. The difference of the profit of P and R, P और आर के बीच के प्रॉफिट का डिफरेंस दे रखा है और आपसे पूछ रहा है profit of Q at the end of the year, एक साल के बाद क्यू का प्रॉफिट कितना होगा। सबसे पहले काम क्या करेंगे, रेशियो लेंगे। यहाँ पे तीन तीन जीरो है, ऐसे ही कैंसिल हो जाएंगे यहाँ पे तेजी से। फोर से करेंगे, फोर से वन टाइम्स, फोर से थ्री टाइम्स, और ये भी फोर से थ्री टाइम्स। अब कुछ कैंसिल होगा यहाँ से, कुछ भी कैंसिल होगा यहाँ से, ये हो जाएगा फाइव, ये हो जाएगा सिक्स और ये हो जाएगा फोर। ये कितना आ गया, फोर थ्री जा ट्वेल्व, सिक्स थ्री जा एटीन और ये कितना आ गया फाइव। तो बारह, अठारह और पाँच का हमें यहाँ पे रेशियो मिल गया पी क्यू आर के इन्वेस्टमेंट का। बोल रहा है पी और आर के बीच का जो प्रॉफिट का डिफरेंस है वो फोर टू डबल जीरो है। ये रहा पी, ये रहा आर, डिफरेंस कितने का है सेवन का, किसके बराबर है फोर टू हंड्रेड बराबर, कितना आ जाएगा सिक्स हंड्रेड। पूछा किसका है, क्यू का, क्यू कितना है एटीन, एटीन सिक्स जा one hundred eight, one eight पे double zero, option number C. आया समझ में? वन का वैल्यू हो गया यहाँ से सिक्स हंड्रेड। पूछा हमसे किसका, क्यू का, क्यू कितना है eighteen, eighteen into six hundred यानी कि one zero eight double zero, option number C हो जाएगा इसका सही आंसर। क्लियर है, समझ में आया? तो डुएबल क्वेश्चन है, आप आराम से ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में कर सकते हैं। क्लियर? बढ़ते हैं आगे तेजी के साथ क्वेश्चन नंबर नाइन एट की तरफ। ये क्वेश्चन कैसा है, try to solve this question, answer बताएं, आंसर बताएं इस क्वेश्चन का क्या होगा। A certain sum in certain time becomes rupees ten thousand at a rate of twenty-four percent per annum S I. Okay, certain sum है नहीं पता, प्रिंसिपल मान लेते हैं P, ठीक है, सर्टेन टाइम मान लेते हैं T, और रेट दे रखा है ट्वेंटी फोर परसेंट, नेचर कैसा है एस I का, ये दस हज़ार रुपये हो जाता है, यानी कि ये क्या होगा, ये अमाउंट होगा, ठीक है। And the same sum, same sum यानी कि सेम सम वही P, amount rupees four thousand at a rate of eight percent per annum S I in same duration यानी कि टी टाइम, यानी कि सेम सम को पी पी प्रिंसिपल को टी टाइम के लिए ट्वेंटी फोर परसेंट पे करते हैं तो दस हज़ार रुपये मिलता है अमाउंट, और अगर सेम प्रिंसिपल पी को टी टाइम में करते हैं एट परसेंट के लिए तो क्या मिलता है चार हज़ार रुपये। सीधी सी बात है। अब यहाँ से क्या कर पाएंगे हम लोग, अमाउंट क्या होता है, अमाउंट होता है principal plus principal into rate into time by hundred, यही होता है। ये कितना है, ये यहाँ पे दस हज़ार रुपये है, है ना, ये यहाँ पे कितना है दस हज़ार रुपये है। यहाँ पे रेट कितना है, यहाँ पे रेट दे रखा है ये है चौबीस परसेंट। सेकेंड की बात करें, प्रिंसिपल प्रिंसिपल इंटू रेट कितना है, ये एट परसेंट है, टाइम ये टी हो जाएगा ना, टाइम के लिए टी, ये टाइम बाई हंड्रेड। इस बार कितना मिल रहा है, इस बार मिल रहा है हमें चार हज़ार रुपये यहाँ से। इसमें कोई दिक्कत है नहीं होगी। अगर दोनों इक्वेशन को माइनस कर दें, इस दोनों इक्वेशन को इक्वेशन वन इक्वेशन टू को माइनस कर दें, हमें क्या मिल जाएगा, पी से पी कैंसिल, ट्वेंटी फोर में से एट में से कितना मिल जाएगा सिक्सटीन, ये आ जाएगा sixteen P into T by hundred, और यहाँ कितना मिल जाएगा, यहाँ मिल जाएगा हमें छः हज़ार। क्लियर इतना? यहाँ पे कैंसिल करें, फोर से हो जाएगा फोर टाइम्स, ये ट्वेंटी फाइव टाइम्स, और फोर से ये हो जाएगा फिफ्टीन टाइम्स, फिफ्टीन हंड्रेड। तो यहाँ पे हमें क्या मिल गया, हमें मिल गया P और T, P into T का भी मिल गया fifteen hundred into twenty five. ठीक है, इसमें कोई दिक्कत है? इसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से हमें प्रिंसिपल और टाइम का प्रोडक्ट मिल गया पंद्रह सौ इंटू ट्वेंटी फाइव, पच्चीस। अब अगर ध्यान से देखें, अगर पहले वाले को देखें, इसमें चौबीस परसेंट पे दिया गया था। कितने पे दिया गया? चौबीस परसेंट दिया गया था। चौबीस परसेंट वाले पे जो एस I मेरा आया था वो कितना आएगा, वो कितना आएगा एस I? ये आ जाएगा आएगा fifteen hundred into twenty five, ये हो गया पी इंटू टी, और आर कितना है, आर ट्वेंटी फोर है, बाई हंड्रेड कर देंगे यहाँ से। ये क्या मिलेगा यहाँ से, ये मिल जाएगा यहाँ से हमें एस I मिल जाएगा। ऐसा क्यों कर रहे हैं हम लोग, ऐसा क्यों कर रहे हैं? क्योंकि ये अमाउंट दिया गया है। अगर यहाँ से एस I निकाल लेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा यहाँ से इंटरेस्ट मिल जाएगा। ये दो जीरो से कैंसिल हो जाएगा आराम से, हो जाएगा fifteen to thirty three hundred sixty, three hundred sixty आ जाएगा। ये three sixty into twenty five आ जाएगा, कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव सिक्स जा वन फिफ्टी, ट्वेंटी फाइव थ्री जा सेवेंटी फाइव, एट्टी नाइन्टी, ये आ गया नौ हज़ार रुपये। ये क्या आया, नौ हज़ार रुपये आया क्या? ये आया मेरा एस I. ये क्या आया, एस I आया। प्रिंसिपल कितना हो जाएगा, प्रिंसिपल निकालने के लिए इस दस हज़ार रुपये में से हम लोग इस नौ हज़ार रुपये को माइनस कर देंगे, हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा यहाँ से एक हज़ार रुपये। ये क्या आ गया, ये मेरा प्रिंसिपल आ गया। आया बात समझ में? ये क्या आया, एक हज़ार रुपये, ये प्रिंसिपल आ गया। पूछा गया क्या था, फाइंड the सम, तो सम ये रहा हमारा। अगर सम निकाल लेंगे तो मेरे पास ऑप्शन देखें तो ऑप्शन में एक ऑप्शन है मेरे पास डी, जिसमें हमें दिख रहा है एक हज़ार रुपये है, लेकिन यहाँ पे हमें टाइम नहीं पता, तो टाइम यहाँ पे दे रखा पहले से, लेकिन एक ऑप्शन यहाँ पे नन ऑफ these भी तो है, हो सकता है यहाँ पे यहाँ पे टाइम गलत दिया हो, हमें यहाँ टाइम भी फाइंड आउट करना पड़ेगा। टाइम कैसे निकालेंगे यहाँ से, सिंपल क्या करें, यहाँ पे आपके पास पी और टी का वैल्यू दिया गया है, ये रहा, इसमें आप पी को वैल्यू पुट कर दें और टी निकाल लें। टी कितना आ जाएगा, one five double zero into twenty five divide by P कितना था, एक हज़ार, ठीक है, दो जीरो दो जीरो कैंसिल, फाइव से फाइव टाइम्स कैंसिल, फाइव से two times cancel, fifteen five जा सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव का हाफ कितना होता है thirty seven point five, thirty seven point five year ये हो जाएगा इसका टाइम। इस तरीके से क्लियर क्या होता है, ऑप्शन नंबर डी होगा इसका सही आंसर। Any doubt? मैंने अब पूरा प्रोसेस समझा दिया कैसे कैसे होता है, आप कैसे कैसे निकाल सकते हैं यहाँ पे प्रिंसिपल और टाइम के वैल्यू को। क्लियर है? आगे बढ़े फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन एट के बाद क्वेश्चन नंबर नाइन। ये क्या है, Abhishek and Sumit worked for forty days thirty days on a work respectively. Abhishek जो है चालीस दिन काम किया किसी वर्क के ऊपर और सुमित जो है वो किसी वर्क के ऊपर, उसी सेम वर्क के ऊपर थर्टी डेज काम किया। The ratio of the total wage earned by them is four is to three. ये इनके वेज अर्न करने का रेशियो दिया गया है। What ratio of their respective efficiency if they work with same respective efficiency throughout the work. आपसे पूछ रहा है एफिशिएंसी का रेशियो यहाँ पे क्या होगा। एफिशिएंसी कैसे निकालते हैं हम लोग? एफिशिएंसी क्या होता है, कितना काम वो पर डे कर रहा है या पर आवर कर रहा है, जो भी दिया गया है, यहाँ पे डे दिया गया, पर डे कितना काम कर रहा है, इसी को एफिशिएंसी बोलते हैं। और एफिशिएंसी को अगर मल्टीप्लाई कर दे हम लोग नंबर ऑफ डे से, क्या मिलता है, ये मिल जाता है हमें वर्क। नंबर ऑफ डे मतलब टाइम से, ये क्या मिलता है हमें, वर्क मिलता है। और जो वेज का डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो कैसे होता है, वो वर्क के आधार पे होता है। आपने कितना काम कितना काम करेंगे आप उतना पैसा मिलेगा आपको, उतना रुपया आपको पे किया जाएगा, है ना। तो यहाँ पे हमें दिया क्या गया है, दिया गया है वर्क पता है नहीं पता, टाइम पता है नहीं पता, इफिशियंसी नहीं पता, टाइम तो पता है ना, टाइम दिया हुआ फोर डेज, वर्क का रेशियो भी दिया हुआ है। तो अगर यहाँ से देखें हम लोग हम लोग कैसे निकाल सकते हैं यहाँ से इफिशियंसी इंटू टाइम कर देंगे आराम से। इफिशियंसी मान लेते हैं अभिषेक का एफिशिएंसी ई ए है इंटू चालीस दिन काम किया, सुमित का एफिशिएंसी ई एस है, ये तीस दिन काम किया, और इसका रेशियो यहाँ पे दिया हुआ है four is to three. Cancel करेंगे फोर से टेन टाइम्स और थ्री से टेन टाइम्स, तो ई ए और ई एस कितना कितना आ गया, वन बाई वन। हाँ ये कितना आ गया वन बाई वन, यानी कि रेशियो कितना हो गया one by one, one is to one, option number C.
समझ में आया? कॉन्सेप्ट भी आपको पता होना चाहिए कैसे निकालते हैं। वैसे आप सिंपल अगर इस क्वेश्चन को देखते तो सॉल्व कैसे किया था, ऐसे करेंगे सिंपल, फोर से ये टेन टाइम्स, थ्री से ये टेन टाइम्स, टेन टेन का ratio one is to one answer. लेकिन इससे आप समझ नहीं पाएंगे कि ये हम लोग ऐसा क्यों करते हैं, कैसे करते हैं। I hope यहाँ से क्लियर हुआ होगा किस तरीके से हम लोग इफिशियंसी, वर्क और टाइम को यहाँ पे इक्वेशन बन के कैसे आता है, इनके बीच का रिलेशन क्या होता है। All clear? बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। क्या इस क्वेश्चन में दिया गया Shubham decided to spend fifty four percent of his salary. हाँ, ये क्वेश्चन जो है कि सैलरी था, सैलरी में से इतना परसेंट वो ट्रेवलिंग पे खर्च करता है, इतना शॉपिंग पे खर्च करता है, इतना जो जो रेस्ट ऑफ अमाउंट बच गया उसका इतना मम्मी को देता है, उसका इतना वो पापा को देता है, फिर इतना पैसा वो सेविंग डाल देता है। तो इस टाइप के क्वेश्चन जो है हर सेट में आपको, हर एग्जाम में, हर प्रीलिम्स एग्जाम में एक क्वेश्चन आपको ऐसे देखने को मिलते हैं। ये सबसे आसान सा क्वेश्चन एक होता है, देखने में लगता है थोड़ा सा लंबा सा क्वेश्चन, लेकिन होता आसान है, आप आराम से कर पाते हैं। सिंपल परसेंटेज रेशियो के कंसेप्ट पे बना होता है। ठीक है, देखते हैं क्या दिया गया है। शुभम डिसाइड किया है फिफ्टी फोर परसेंट जो सैलरी का है वो ट्रैवलिंग पे खर्च करेगा। On the completion of his travel, जब वो घूम फिर के आ गया, ट्रैवल करके आ गया, he realize that he had spent only only forty five thousand nine hundred rupees. ये वो घूम फिर के आ गया, उसे पता चला कि सिर्फ और सिर्फ वो पैंतालीस हज़ार नौ सौ रुपये ही खर्च किया है, which was fifty percent of what he had decided। जो वो सोचा था, जो डिसाइड किया था, उसका ये फिफ्टी परसेंट ही है। अगर हम यहाँ से मान लें, क्या मान लें, पहले निकालना क्या, शुभम सैलरी निकाला, मान लें तो शुभम का सैलरी है ये कितना है, ये है हंड्रेड, ठीक है। इसमें से फिफ्टी फोर परसेंट इसे खर्च कहाँ करना था, फिफ्टी फोर खर्च करना था इसको ट्रैवलिंग पे। लेकिन ट्रैवल करने के बाद क्या पर इसका ये हाफ खर्च किया, फिफ्टी परसेंट हाफ होता है, ये कितना है ट्वेंटी सेवन, इसका वैल्यू कितना है, इसका वैल्यू दे रखा है four five nine double zero, है ना। यहाँ सॉल्व करेंगे कितना मिल जाएगा, नाइन से थ्री टाइम्स, नाइन से five one double zero, three से सेवनटीन टाइम्स, तो ये कितना आ गया, ये आ गया सेवनटीन हंड्रेड। ये किसका आ गया, ये वन यूनिट का वैल्यू आ गया। पूछा क्या है, शुभम का सैलरी कितना है, हंड्रेड यूनिट, यानी कि सत्रह पे डबल जीरो तो था ही पहले से, दो जीरो और यहाँ पे लगा देंगे, यही हो जाएगा इसका सैलरी, सत्रह double zero double zero, one hundred seventy thousand या फिर वन लैख सेवेंटी थाउजेंड आप कह सकते हैं, ऑप्शन नंबर सी। क्लियर हो गया, समझ में आ गया। तो ऐसे आपको इजी पीजी क्वेश्चन जो है एग्जाम में देखने को मिलेंगे। आरआरबी क्लर्क के एग्जाम में पहले आपका वही एग्जाम है, उसके आरआरबी पीओ एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। आप डेफिनेटली उससे इस तरीके से सॉल्व कर पाएंगे आसानी से।
क्लियर है? यही दस क्वेश्चन हमारे पास थे आज के आज के लिए। तो आप कह सकते हैं कुछ टॉपिक्स के आपके क्विक रिवीजन आपके यहाँ पे हो गए होंगे और आप यहाँ से कुछ सीख पाए होंगे, आपके स्पीड थोड़े से बढ़े होंगे, टेक्निक आपने सीखा होगा क्वेश्चन सॉल्व करने का। अगर सब कुछ समझ में आया है तो आप यहाँ पे क्या करें, एक बार वीडियो को जरूर से लाइक करें, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब नहीं, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर किया करें, जिससे वीडियो के रीच बढ़े, लोगों तक पहुँचे, लोग इसका फ़ायदा उठा सकें, सीख सकें और एग्ज़ाम क्रैक कर सकें। ये है फेसबुक का पेज जिसे आप लाइक फॉलो करते हैं, इंस्टाग्राम इसे आप लाइक फॉलो करते हैं और टेलीग्राम है, इसे आप जरूर ज्वाइन कर लें। चैनल पे बहुत सारे कंटेंट अवेलेबल हैं already, previous year question and different different things, उसे आप देख कर प्रिपरेशन अच्छे से कर सकते हैं। Thank you for watching this video, keep smiling always. मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।